हेलो फ्रेंद्स वेल्कम टू यॉर ओन चानल डेली स्टॉक यहाँ पर बैंको प्रोडक्स के क्यू थी के नंबर्स आ चुके हैं जिसमें हम आपको बताएंगे कंपनी ने क्वाटली और एरली बेसिस पे कैसा परफॉर्म किया है और आपको इस शेयर में निवेश करना चाहि आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए का साथ ही में hit the bell icon तो सबसे पहले यहाँ पर अगर revenue बता है quarter on quarter basis पर मलब पिछले quarter से compare करें इस quarter में तो 26% की गिरावट आई है इस quarter में और 401 करोड का revenue किया है net profit की बात करें तो वो 65% से गिरा है quarter on quarter basis पर और 17 करोड का net profit company ने किया है तो quarterly wise देखें तो company का revenue भी अच्छा खासा गिर रहा है और net profit भी अच्छा खासा गिर रहा है अब यहाँ पर revenue की बात करें year on year basis पर तो 6% से increase हुआ है और यहाँ पर net profit की बात करें तो वो 52% से गिरा है year on year basis पर अब यहाँ पर company के results बहुत ही खराब आए है क्योंकि यहाँ पर quarterly wise तो बहुत ज़्यादा गिर रहा है company के revenues और net profit और yearly wise भी company का net profit गिर रहा है but only the revenue thing is वो थोड़ा सा यहाँ पर increase हो रहा है बाकि overall company के results अच्छे नहीं आए है अब यहाँ पर बात करते है 5 year high तो 277 रुपीस का but currently 180.10 पर trade Friday का last traded price है 1.34% already यह down था लेकिन company के और bad results आए तो यह share आपको और नीचे जाता हुआ दिखेगा तो अगर आपने सोच आए इस share में trade करने का तो आपको इसे avoid करना चाहिए और इस share में trade नहीं लेना चाहिए I hope कि आपको bank of products के Q3 के numbers में समझ आ गए होंगे अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो please like and share and subscribe our channel और इफ आपके कोई भी doubt है तो आप हमें comment section में पूछ सकते है Thank you हुआ है